Hello friends, welcome to study news. राजाओं और रजवाड़ों के ऐतिहासिक भूमि राजस्थान में कई ऐसी इमारतें, महल और किले हैं जिनकी खूबसूरती की बात ही निराली है। पूरी दुनिया में इन इमारतों, महलों और किलों की तारीफ होती है और हो भी क्यों ना। आपको बता दें कि ये इमारतें, महल और किले सदियों से आज भी वैसे ही खड़े हैं जैसे पहले थे। आज हम आपको यहाँ के एक खूबसूरत महल के बारे में बताने जा रहे हैं जो अपनी खूबसूरती और संरचना के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है। हम बात कर रहे हैं राजस्थान की राजधानी में स्थित हवा महल के बारे में। आज हम आपको हवा महल से जुड़ी कुछ रोचक बातें बताएंगे। So let us start. Hawa Mahal भारतीय राज्य राजस्थान की राजधानी जयपुर में एक राजसी महल है। इसे सन 1799 में महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने बनवाया था। एक कथा के अनुसार हवा महल को बनवाने वाले राजा सवाई प्रताप सिंह भगवान श्री कृष्ण के भक्त थे, इसलिए उन्होंने हवा महल को भगवान श्री कृष्ण के ताज जैसा बनवाया था। और हवा महल का वास्तुकार लाल चंद उस्ताद थे। हवा महल में लगभग नौ सौ तिरपन खिड़कियां हैं। इतनी खिड़कियां बनवाने के पीछे ये कारण है कि इस महल में कभी गर्मी का अनुभव न हो और हमेशा साफ हवा आती रहे। कुछ लोगों का कहना है कि हवा महल का निर्माण महिलाओं के लिए किया गया था और इतनी खिड़कियां बनवाने के पीछे कारण ये था कि महिलाएं बिना रोक टोक के शहर के नज़ारे देख सकें। अब जानते हैं कि इस महल का नाम हवा महल कैसे पड़ा। इतिहास में इस बात का उल्लेख किया गया है कि हवा महल का नाम इसकी पांचवी मंजिल के नाम पर रखा गया है। इसकी पांचवी मंजिल को हवा मंदिर के नाम से जाना जाता था, जिस वजह से इसका नाम हवा महल पड़ा। इस पांच मंजिला इमारत में किसी भी मंजिल में सीढ़ी नहीं है। हवा महल में सभी मंजिलों पर जाने के लिए ढलानदार रास्तों का इस्तेमाल किया जाता है। हवा महल अद्वितीय पांच मंजिला इमारत जो ऊपर से तो केवल डेढ़ फुट चौड़ी है, बाहर से देखने पर मधुमक्खी के छत्ते के समान दिखाई देती है, जिसमें बेहद खूबसूरत और आकर्षक छोटी-छोटी जालीदार खिड़कियां हैं जिन्हें झरोखा कहते हैं। इन खिड़कियों को जालीदार बनाने के पीछे मूल भावना यह थी कि बिना किसी की निगाह पड़े पर्दा प्रथा का सख्ती से पालन करती राजघरानों की महिलाएं इन खिड़कियों से महल के नीचे सड़कों के समारोह व गलियारों में होने वाली रोज़मर्रा की ज़िंदगी की गतिविधियों का अवलोकन कर सके। इसके अतिरिक्त वेंचुरी प्रभाव के कारण इन जटिल संरचना वाले जालीदार झरोखे से ठंडी हवा आती रहे, जिसके कारण तेज गर्मी में भी महल सदा ठंडा रहे। लाल और गुलाबी बलुआ पत्थर से निर्मित यह महल जयपुर के व्यापारिक केंद्र के हृदय स्थल में मुख्य मार्ग पर स्थित है। यह सिटी palace का ही हिस्सा है और महिला कक्ष तक फैला हुआ है। सुबह सुबह सूर्य की सुनहरी रोशनी में इसे दमकते हुए देखना एक अनूठा एहसास देता है। ये महल अपने मुख्य आधार से 50 फीट ऊंचा है। महल की सबसे ऊपरी तीन मंजिलों की चौड़ाई का आयाम एक कमरे जितना है, जबकि नीचे की दो मंजिलों के सामने खुला आंगन भी है, जो कि महल के पिछले हिस्से में बना हुआ है। महल का सामने का हिस्सा जो हवा महल के सामने की मुख्य सड़क से देखा जाता है। इसकी प्रत्येक छोटी खिड़कियों पर बलुआ पत्थर की बेहद आकर्षक नक्काशियाँ की गई हैं, जो इसे दुनिया भर में बेमिसाल बनाते हैं। हवा महल का पिछला हिस्सा एकदम सादा है। इसकी सांस्कृतिक और शिल्प संबंधित विरासत हिंदू राजपूत शिल्पकला और मुगल शैली का एक अनूठा मिश्रण है। उदाहरण के लिए इसमें फूल पत्तियों का आकर्षण काम, गुंबद और विशाल खंभे राजपूत शिल्पकला का बेजोड़ उदाहरण है, तो साथ ही साथ पत्थर पर की गई मुगल शैली की नक्काशी, सुंदर मेहराब आदि मुगल शिल्प के नायाब उदाहरण है। सिटी palace की ओर से हवा महल में शाही दरवाजे से प्रवेश किया जाता है। यह एक विशाल आंगन में खुलता है जिसकी तीन ओर दो मंजिला इमारतें हैं और पूरब की ओर भव्य हवा महल स्थित है। इस आंगन में एक पुरातात्विक संग्रहालय भी है। हवा महल की देखरेख राजस्थान सरकार का पुरातात्विक विभाग करता है। वर्ष 2005 में करीब 50 वर्षों के लंबे अंतराल के बाद बड़े स्तर पर महल की मरम्मत और नवीकरणीय का कार्य किया गया था। यूनिट ट्रस्ट ऑफ india भी इस महल के मरम्मत का कार्य करता है। तो ये थी हवा महल के बारे में पूरी जानकारी। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.